हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट ANISHA। तो फ्रेंड्स, आज मैं चावल के आटे से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और हेल्दी recipe लेके आई हूं। तो अगर आपको ये recipe थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी recipe को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो इसके लिए एक कप यहाँ पे मैंने चावल का आटा ले लिया है। इसमें डाल दिया मैंने स्वाद अनुसार नमक और आधी चम्मच के बराबर यहाँ पे मैं डाल दूँगी इसमें ऑयल, जिससे कि जो हमारा नाश्ता है वो बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा। तो अब इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने एक बार स्पून से मिला दिया है। अब हाथों से अच्छे से इसे मसलते हुए, जैसे हम मोयन लगाते हैं ना आटे में, उसी तरह से हमें इसका मोयन लगा के तैयार करना है। तो ये देखिए एकदम जो है ना, इससे क्या होगा, हमारा जो नाश्ता है वो एकदम जो है सॉफ्ट सा बन के तैयार होगा, क्योंकि चावल के आटे से बनने वाली चीज़ जो है वो कड़ा हो जाता है। तो अब यहाँ पे गर्म पानी ले लिया है मैंने और गर्म पानी में ही हमें इसे गूँथना है। तो यहाँ पे धीरे-धीरे करके हम पानी डालेंगे और इसको पहले स्पून से या किसी स्पैचुला से करें, क्योंकि पानी बहुत गर्म रहता है। तो इस तरह से हमें हल्का-हल्का पानी डालते हुए इसका आटा लगाना है। तो एक बार में ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो ये देखिए थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पे मैं पानी डाल रही हूँ और इसको मिक्स करते जाएंगे, छोड़ना नहीं है, मिक्स करते जाना है। तो गर्म पानी से क्या होता है, जो हम आटे को जब हम लगाते हैं ना तो ये फटता नहीं है, इसमें क्रैक्स नहीं आते हैं। तो अब यहाँ पे मैं हाथों से इसको अच्छे से मसलते हुए सॉफ्ट सा डो लगा के तैयार करूँगी। तो आप जब, अ, स्पून से या स्पैचुला से करेंगे ना, तभी अंदाज़ा लग जाता है कि और पानी डालना है या नहीं डालना है। तो जब पानी डालना ख़त्म हो जाए उसके बाद ही आप हाथों का यूज करें। तो इस तरह से देखिए, आपको देखने से ही लग रहा होगा कि आटा जो है वो बहुत ही सॉफ्ट सा गूंथ के तैयार हो रहा है, क्योंकि पहले तो हमने इसमें अच्छे से मोयन लगाया था और दूसरा इसे हमने गर्म पानी से गूंथ के तैयार किया है। तो इस तरह से अच्छे से इसे हमें मसलना है, जिससे कि इसमें कहीं से भी क्रैक ना आए। ये बहुत ज़रूरी स्टेप होता है। तो इस तरह से ये देखिए एकदम सॉफ्ट सा आटा हमारा लग के तैयार हो चुका है। तो अब इसे ढक के हम छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, जिससे कि आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो जब तक आटा सेट होता है हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है पनीर। तो ये घर का बना हुआ ताज़ा पनीर है, तो आप यही कोशिश करें कि इसके लिए ताज़ा पनीर का ही यूज करें। अब इसको हमें इस तरह से क्रम्बल कर लेना है। आप चाहें तो ग्रेटर की सहायता से भी इसे ग्रेट करके तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए ताज़ा पनीर है तो बहुत ही आसानी से ये इस तरह से क्रम्बल हो जाता है। तो इसी तरह सभी पनीर को हमें अच्छे से क्रम्बल कर लेना है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पे सभी पनीर को मैंने तोड़ लिया है। अब चढ़ा लिया है मैंने गैस पे कढ़ाई। इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच के बराबर ऑयल। ये देखिए बस इतना ही ऑयल हमें डालना है।
और ऑयल के गर्म होते ही इसमें मैंने डाल दिया है आधी चम्मच के बराबर जीरा और जीरा को हम अच्छे से क्रैकल होने देंगे। तो ये देखिए जीरा जो है वो अच्छे तरह से क्रैकल हो चुका है। तो अब इसमें हमें डाल देना है प्याज। तो यहाँ पे मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज को बारीक चॉप करके डाल दिया है मैंने। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप बिना प्याज के भी इस रेसिपी को बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो प्याज है वो अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। टमाटर को भी मैंने बारीक चॉप करके डाला है और इसे भी हमें इस तरह से भून लेना है जब तक कि प्याज और टमाटर अच्छी तरह से पक ना जाए। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से हमें इसको गलाना नहीं है कि दबा दबा के, बस थोड़ा सा ये भून जाए, बस इतना ही पकाना है। तो अब इसमें हम डाल देंगे बॉयल आलू। तो यहाँ पे एक बॉयल आलू मैंने ले लिया है जो बड़े साइज का था, उसका छिलका हटा के इस तरह से तोड़ के मैंने इसमें डाल दिया है। और इसी के साथ यहाँ पे मैंने डाल दिया जो पनीर हमने क्रश करके क्रम्बल करके रखा हुआ था और दोनों को हमें साथ में पकाना है। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल देती हूँ हल्दी पाउडर, इसी के साथ इसमें जाएगा स्वादानुसार नमक और इसमें मैं डाल दूँगी आधी चम्मच के बराबर कश्मीरी लाल मिर्च। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च के बदले में जो तीखा वाला मिर्च होता है, अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप तीखी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं। और इस तरह से अच्छे से हमें दबाते हुए इसे पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पर, क्योंकि अगर हम फ्लेम को हाई कर देंगे तो जो बॉयल आलू होता है वो नीचे से जलने लगेगा। तो इस तरह से देखिए हमें दबाते हुए इसको अच्छी तरह से पका लेना है, जिससे कि सभी मसाले का स्वाद पनीर और आलू में अच्छे से जो है मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी इसमें धनिया के पत्ते। तो यहाँ पे जो है हमारा जो मसाला है वो पक के तैयार हो चुका है। तो धनिया का पत्ता डाल देना है और इसके बाद फिर से एक बार हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए ये आपस में सिमटने लगता है ना, इसका मतलब है ये परफेक्टली पक चुका है। तो अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो चलते हम आगे के लिए। तो यहाँ पे जो हम आटा लगा के हमने रखा था वो ले लेंगे और इसको फिर से एक बार हमें अच्छी तरह से इस तरह से मसलते हुए तैयार करना है, क्योंकि जब हम इसको छोड़ते हैं तो फिर ये हल्का सा हार्ड हो जाता है, इसलिए अच्छी तरह से इसको जब मसलेंगे तो फिर से ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा आटा जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसके हम लोई तोड़ लेंगे। तो हमें बड़े-बड़े लोई ही इसके तोड़ने हैं, जितने बड़े आपका चॉपिंग बोर्ड हो या जितना बड़ा आपका चकला हो। तो अब यहाँ पे मैंने चकला ले लिया है और इस पर हल्का सा ऑयल से इसे ग्रीस कर लेंगे। तो इस तरह से हमें इसको ग्रीस करके तैयार कर लेना है, चकले और बेलन दोनों में, या फिर आप सूखा आटा लगा के भी इसको बेल के तैयार कर सकते हैं। तो अब एक गोली लेना है हमें जो हमने बना के रखा था और इस तरह से स्मूथ करते हुए इसको चकले पे रख के इस तरह से फ्लैट कर लेंगे। ये देखिए।
और अब इसे हल्के हाथों से हमें बेलना है, ज़्यादा टाइटली नहीं बेलना है, नहीं तो कहीं से ये मोटा हो जाएगा और कहीं से पतला हो जाएगा। बहुत ही आसानी से ये तैयार हो जाता है, बेलने में बहुत ही हल्का रहता है। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से हमें इसको बेल के जो मीडियम थिकनेस की हमें इसको बेलना है, ना ज़्यादा पतला ना ही ज़्यादा मोटा। अब यहाँ पे जो हमने आलू और पनीर का मसाला बना के तैयार किया था वो इस पे डाल देंगे और इसको भी हमें ज़्यादा मोटा लेयर नहीं लगाना है, बस मीडियम जो है थिकनेस उतना ही लगाना है। और चारों साइड को छोड़ते हुए हमें इस तरह से स्प्रेड करते हुए अच्छी तरह से लगाना है और इसको स्मूथ करते जाएं ताकि ये कहीं से भी बिखरे नहीं। जब इसको बाद में हम कट करेंगे तो ये कहीं से भी निकलेगा नहीं। अब इस तरह से हम इसको उठाएंगे और इसको इस तरह से हल्के हाथों से हमें रोल करते जाना है। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से ये रोल होके तैयार हो जाता है और चिपकाने में भी बहुत आसान रहता है। इसको कहीं से भी हमें पानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसको अंदर की तरफ जो दोनों साइड है उसको हमें इस तरह से दबाते हुए बंद कर लेना है ताकि कहीं से भी ये निकलेगा नहीं जो हमने इसमें स्टफिंग डाला है। तो इस तरह से दोनों साइड से इसे मैंने बंद कर लिया है और एक बार हल्के हाथों से इस तरह से रोल आउट कर लेना है, जिससे कि एकदम स्मूथ हो जाता है और हल्का सा पतला हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमें आराम से कर लेना है। इसी तरह से मैं दूसरा भी बना के तैयार कर लूँगी। तो सेम प्रोसेस से हमें आटे को ले लेना है और चकले बेलन में अच्छे से ऑयल लगा लेना है, जिससे कि ये कहीं से चिपकेगा नहीं चकला में। और इसके ऊपर जो हमने मसाला बना के तैयार किया था, आप चाहें तो केवल पनीर या केवल आलू का ही मसाला बना के भी इसके ऊपर लगा सकते हैं, लेकिन आलू और पनीर का ना थोड़ा सा अच्छा लगता है, टेस्ट भी अच्छा लगता है और बच्चों को दोनों चीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो इस तरह से देखिए इसको भी मैंने बना के तैयार कर लिया है और अंदर की तरफ इस तरह से दोनों साइड का जो है उसको दबा देंगे तो बहुत ही आसानी से ये भी सील हो जाता है, कहीं से भी ये खुलता नहीं है। तो चलिए इस तरह से मैंने दोनों रोल बना के तैयार कर लिया है यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो दोनों रोल है वो तैयार हो चुका है। अब गैस पे मैंने कढ़ाई में पानी चढ़ा लिया है और यहाँ पे जाली वाली मैंने प्लेट ले ली है और इसको अच्छे से ऑयल से हमें ग्रीस कर लेना है। तो ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो जो हम इस पर रोल डालेंगे वो चिपक जाएगा। तो इस तरह से एक एक करके हमें दोनों रोल को इसमें सेंटर में डाल देना है और इसको ढक के हमें 10 से 15 मिनट के लिए स्टीम करना है मीडियम फ्लेम पे। तो ये इस पे भी डिपेंड करता है कि आपने जो चावल के आटा का रोटी बेला था वो कितना मोटा है। तो चलिए मैं 10 मिनट के बाद आपको दिखा देती हूँ। टूथपिक डाल के ये देखिए एकदम क्लीन हमारा टूथपिक निकल के आया है, इसका मतलब ये अच्छे से पक चुका है। तो अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए ये जब ठंडा हो जाता है तो ये देखिए अब जो है ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तभी मैं इसको कट करूँगी। तो अब अब मैं दिखा देती हूँ आपको, ये देखिए ये ठंडा हो चुका है। तो अब इसे हमें कट कर लेना है। तो ये बहुत ज़रूरी स्टेप है कि जब तक ये अच्छे से ठंडा ना हो तब तक आप इसे कट ना करें। अगर आप पहले इसे कट करेंगे ना, जब गर्म रहेगा तो ये टूटने लगता है, बहुत ही सॉफ्ट रहता है जब गर्म रहता है उस टाइम। तो अच्छे से इसको ठंडा होने दीजिए, फिर ही इस तरह से इसको कट कर लीजिए। तो इस तरह से मैं सभी नाश्ते को कट करके तैयार कर लूँगी। आप चाहें तो इसको इसी तरह सर्व करें या फिर आप जो है इसको हल्का सा ऑयल में राई और जीरा डाल के और उसका तड़का लगा के इसको फ्राई करके खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं आज इसे इसी तरह से सर्व कर रही हूँ। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी हमारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता।